हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले ICC men's T twenty world cup qualifier B की जो मैच है सिंगापुर वर्सेस जर्सी के बीच, यानी SIN versus J I J E R के बीच की तीन चार ड्रीम इलेवन की टीम्स दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा। लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम यहाँ पे बना के रख चुका, चार टीम ऑलरेडी बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा प्रीव्यू करके किस किस को आपको लेना है, किसको नहीं लेना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन आप कैसे बना सकते हैं, ये सब बातें बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों बिना किसी देर के चलते my team पर क्लिक करते हैं और पहली टीम का प्रीव्यू मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों एक बात ज़रूर कहूँगा कि मैंने अच्छे कॉम्बिनेशन बनाया है। हाँ, तो कुछ अच्छे कॉम्बिनेशन बनाते वक्त कुछ जिनका परफॉर्मेंस थोड़ा कम है उनको भी मैंने ले लिया है, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके, आप ग्रैंड लीग जीत सके। अब सबसे पहले कॉम्बिनेशन की अगर बात करें तो सबसे पहले कीपिंग में हमारे पास कुल मिला के तीन ऐसे प्लेयर है जो कि प्लेइंग इलेवन में शामिल है, लेकिन उसमें से आ, मतलब सभी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही रहा है, लेकिन एम सिंह का परफॉर्मेंस थोड़ा बेटर रहा है, तो इनको मैं इस टीम में ज़रूर शामिल कर लूँगा। अगर बात करें बैटिंग की तो बी वार्ड को लूँगा, उसके बाद एन ग्रेनवुड को लूँगा और ए ट्रिप को इस टीम में शामिल करूँगा। तो इस तरह से तीन ही बल्लेबाज मैं इस टीम में लूँगा ताकि मेरे पास ऑलराउंडर में ज़्यादा ऑप्शन हो सके। जैसे कि देख पा रहे हैं, ए उनील को ले रहा हूँ, एच कार्लोन को ले रहा हूँ, जे प्रकाश को ले रहा हूँ और ए रूपक पुरी को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर ले रहा हूँ। हाँ, मैं ज़रूर कहूँगा इन सब का परफॉर्मेंस बेस्ट नहीं है, ये कुछ का काफ़ी अच्छा रहा है, कुछ का ठीक ठाक रहा है, लेकिन तो फिर भी इन चारों को एक साथ लेंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि ऑलराउंडर्स हमेशा टी टेन और टी ट्वेंटी में हमेशा काफ़ी ज़्यादा काम आते हैं, जिससे कि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि इनको गेंदबाजी भी मिलना करीब करीब फिक्स होता है और उनको बल्लेबाजी तो मिलती ही है। इसी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर मैं पहली टीम में ले रहा हूँ। गेंदबाजी की अगर बात करें तो ए महबूब को मेरे महबूब है मेरे पास, उसके बाद डी ब्लैम्पेड है, उसके बाद ई मिल्स है। तो इस तरह से जो तीन अच्छे खासे गेंदबाज है उनको भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो जो पहला कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी बेस्ट बना है दोस्तों, जो कि आपको ग्रैंड लीग जिता सकता है, अच्छी खासी अर्निंग करा सकता है, अच्छी खा आप स्मॉल लीग भी इस टीम से ज़रूर जीत सकते हैं। तो इस टीम को आप ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, दोनों लीगों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं कि इस टीम को आप सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, दोनों लीगों के लिए अच्छी टीम है। तो अगर बात करें कि कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो ऑफकोर्स जे प्रकाश और बी वार्ड, इन दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहा है, तो इसीलिए इन दोनों को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पसंद दी एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, और मैं भी उनके साथ जाऊंगा ताकि आपको पहले टीम में कोई रिस्क ना हो, तो रिस्की ना हो, इसीलिए इन दोनों के साथ जाना। मतलब अगर हम इनको दोनों को कप्तान और वाइस कप्तान नहीं बनाते और इस अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो हमें नुकसान हो सकता है। तो इसलिए पहले टीम में मैं आपको वही नॉर्मल कप्तान और वाइस कैप्टन बनाऊंगा। अगर सिर्फ एक बात और कहूँगा कि अगर आप उल्टा करना चाहें तो कर सकते हैं, बी वार्ड को कप्तान और जे प्रकाश को वाइस कैप्टन, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा। और अगर आप मल्टीपल टीम लगाते हैं तो आप ज़रूर उनको वहाँ पर कैप्टन लगाइएगा। इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम दिखा देता हूँ। दूसरी टीम भी काफ़ी अच्छी है। इसमें यहाँ पर मैंने कीपिंग से मैं शुरुआत की है चेंजेस करने की। जे डनफोर्ड को इस टीम में ले रहा हूँ, इसके अलावा किसी और कीपर को नहीं लूँगा। बैटिंग में मैंने यहाँ पर ताकत अपनी यहाँ पे आजमा दी है, पूरी बैटिंग यहाँ पे ले ली है। पांच जो बल्लेबाज है अच्छे खासे बैटिंग करने वाले सबको इस टीम में ले लिया है। जे जेनर को ले रहा हूँ, उसके बाद आप देख सकते हैं ए मुर्तेजा को ले रहा हूँ, बी वार्ड को वापस लिया है, सी चंद्र एस चंद्रमोहन को ले रहा हूँ और ए ट्रिप को ले रहा हूँ। तो इस तरह से पांच ऐसे बल्लेबाज लिए जिनकी बैटिंग अच्छी हो खासी हो सकती है, ये अच्छे खासे खेल सकते हैं और बैटिंग में आपको काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। हाँ, पांच बल्लेबाज लेने की वजह से मेरे पास ऑलराउंडर में दो ही रहने वाले, लेकिन ऑलरेडी मैंने ऑलराउंडर्स में थोड़े आ, मतलब आ, अलग चार ऑलराउंडर लिए थे लास्ट टीम में, लेकिन इस टीम में मैं जो बेस्ट ऑलराउंडर है उनको ही लूँगा। जे प्रकाश और जे शमशेर को इस टीम में शामिल करूँगा। तो यहाँ पर दो ही ऑलराउंडर मैं इस टीम में लूँगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग होने वाली है। उसके बाद मेरे पास तीन गेंदबाज है, ए कृष्णा है, ए महबूब है और डी ब्लेंड पेड को भी मैंने इस टीम में शामिल रखा है। तो कुल मिला के इस टीम का अगर आप आ, कुछ मतलब इम्पोर्टेंट हिस्सा देखना चाहे तो आपको यहाँ पर आपके पास बैटिंग में वो सब प्लेयर है जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं और आपको अच्छे खासी अर्निंग करा सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात कर ले तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़े मैंने हटके बी वार्ड को पिछले टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, इस टीम में कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, ए ट्रिप को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोस्तों बी वार्ड को कप्तान बनाने के पीछे रीज़न ये है कि अगर ये पिछली टीम में मैंने वाइस कैप्टन बनाया लेकिन ये ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें इस टीम में फ़ायदा होगा, इसीलिए इनको मैंने वाइस कैप्टन बनाया। तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, इन दोनों को चूज़ कर सकते हैं। चलिए तीसरी टीम पर चलते हैं। तो ये टीम भी अगर आप चाहें तो ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। तीसरी टीम पर चलते हैं तो तीसरी टीम में मैंने यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एम सिंह को वापस ले लिया है। इसके अलावा मेरे पास तीन बल्लेबाज है, ए मुर्तेजा, बी वार्ड और ए ट्रिप। इसके अलावा मेरे पास दो ऑलराउंडर है, एच कार्लोन और बी स्टीवन को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी मैं दो चेंज कर चुका हूँ। अगर गेंदबाजी की बात करें तो पिछली टीम की हमारी ताकत थी कि बल्लेबाजी, लेकिन इस टीम में मैंने पांच गेंदबाजों को लिया है। जी हाँ दोस्तों, इस टीम की ताकत रहेगी गेंदबाजी, जिसमें मेरे पास पांच ऐसे गेंदबाज है जो कि पूरे मैच में विकेट्स ले सकते हैं। जैसे कि ए कृष्णा है मेरे पास, ए महबूब है, सी प्रिचर्ड को इस टीम में से शामिल कर रहा हूँ, डी ब्लेम्पेड को ले रहा हूँ, ई मिल्स को ले रहा हूँ। सभी की सभी जो गेंदबाज है बेस्ट है दोस्तों, और अब अच्छी खासी गेंदबाजी करते हैं और विकेटें ले सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है और इन सब के वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। तो इसलिए मैंने थोड़ा हटके सोचा है, तो यहाँ पे इसीलिए गेंदबाजों को ज़्यादा मैंने प्रेफर दिया। अगर बात करें तो ऑलराउंडर, माफ़ कीजिएगा, कैप्टन और वाइस कैप्टन को भी मैंने यहाँ पे गेंदबाजों को चूज़ किया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए महबूब और डी ब्लेम्पेड, दोनों के दोनों बेस्ट गेंदबाज है दोस्तों, अच्छी गेंदबाजी कर रही है अभी तक। और लेकिन सबसे बड़ी बात तो है कि इन पर किसी का ध्यान नहीं गया, एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको किसी ने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, लेकिन यही हमारे लिए प्लस पॉइंट साबित होने वाला है। आप इसी वजह से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो, अगर ये अच्छे विकेटें ले लेते तो आज आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। तो इसीलिए इन दोनों को मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, जो कि काफ़ी बेस्ट है और आपको जिता सकती है ये टीम ग्रैंड लीग। तो कुल मिला के हमारी ये टीम भी बेस्ट हो चुकी है। आप आ, बात करें तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर करूँगा इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए। और अगर बात करें तो स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की टीम ज़रूर है, लेकिन ग्रैंड लीग जिताने वाली टीम है। स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना करें तो बेटर है, लेकिन अगर आप फिर भी करना चाहें तो कुछ चेंजेस करके आप इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, माफ़ कीजिएगा स्मॉल लीग के लिए, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए आपको ज़रूर यूज़ करनी है। ग्रैंड लीग के लिए आपको थोड़े अलग हटके टीमें बनाएंगे तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं और तभी आप मतलब ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं, माफ़ कीजिएगा क्लोज करते हैं। चौथी टीम में आपको दिखा देता हूँ, वो भी काफ़ी बढ़िया बनी है। अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने दो कीपर को लिया है, चौथी टीम और भी हटके बनाई है। दो कीपर को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था। और सबसे बड़ी बात है एम सिंह को तो रखा ही है, लेकिन ए देसाई को अभी तक तीनों टीमों में मैंने शामिल नहीं किया था, यहाँ पे उनको भी ले ले रहा हूँ। उसके बाद मेरे पास अगर बात करें बैटिंग में बी वार्ड है, एस चंद्रमोहन है, ए ट्रिब है, तो ये तीनों के तीनों बेस्ट बैट्समैन है, दो अच्छे खासे कीपर है। हाँ, परफॉर्मेंस में ए देसाई का परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन फिर भी एक टीम में ज़रूर रखिएगा दोस्तों, हो सकता है वो आज अच्छा परफॉर्मेंस करे और आपको ज़्यादा अच्छी करनी करा के दे सके। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो यहाँ पर मैं तीन ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ, जय प्रकाश और एच कार्लोन तो है ही मेरे पास, इसके अलावा रूपक जयपुरी को भी मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज और दो कीपर, इस तरह से ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन बना है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ए महबूब है, बी डी ब्लेम्पेड है और ई मिल्स है, तो कुल मिला के एक अच्छा खासा कॉम्बिनेशन बना है। और ये टीम आप ऑफकोर्स आपको मैं कहूँगा कि ग्रैंड लीग के लिए एकदम बेस्ट टीम है, ग्रैंड लीग जितनी जिता सकती है आपको या अच्छी खासी अर्निंग ग्रैंड लीग में आपको करा सकती है।
आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पहले ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर लीजिएगा, फिर उसके बाद चाहे जितने स्मॉल लीग लगाइए कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। कुल मिलाकर टीम तो काफ़ी बेहतरीन बनी है, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन की भी फिर से बात करें तो यहाँ पे भी मैं कुछ थोड़े हटके कैप्टन और वाइस कैप्टन सेलेक्ट करना चाहता हूँ। तो जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया सी एच कार्लोन को कैप्टन और ए महमूद को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं, जीत दिला सकता है। तो एक अच्छा खासा गेंदबाज है, अच्छी खासी विकेटें लेता है, तो इस बार भी अगर ले लेता है तो आपको फिर से ये टीम भी ग्रैंड लीग जिता सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकती है। तो इसीलिए मैंने इस तरह से ये टीम बनाई और थोड़ा हटके कॉम्बिनेशन है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर दूंगा कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की टीम है। अगर फिर भी आप ले स्मॉल लीग भी लगाना चाहें तो कोई यहाँ पे ज़्यादा दिक्कत नहीं है, एक दो चेंजेस ज़रूर कर लीजिएगा। तो इस तरह से ये भी टीम अच्छी खासी है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है इन सभी टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। तो एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको ये मेरी तीनों सभी टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। साथ ही साथ आज टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दिए, लेकिन आप हो सकता है आज मैं चेंजेस ना कर पाऊँ, तो आप ज़रूर ध्यान रखिए क्या कि क्या चेंजेस होते हैं टीम में और उसके अनुसार चेंजेस ज़रूर कर लीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय, टेक केयर।